मावर गाकन शामा बूटा मैंनू नजरना आई लेके जिस्तों शा उदारी रबनू स्वर्ग बनाई बाक्की कुल दुनिया दे बूटे जर सुक्या मुरजान दे एपर फुलना दे मुरजाया ए बूटा सुक जाई रब वी नेडे होके सुन्दा जद मामा करंदु मामा मादा ना लेना मानू मिलना उसनू गलवकडी पॉनी मानू रज के देख लेना रबनू त्योन ते पाठ पुजा करंदे बराबर हुन्दाई मान दी सेवा करनी किसे तीरत यात्रा नालो काट नहीं है नौम ही ने आपने जिगर दे टुकडे नू पेट च रखन दो बाद मान जनम दिन दे है जद बच्चा बोलना शुरू करदाई तो उसदा पहला शब्द मी मान हुन दाई बचपंच बच्चे लड़ देने कि मान मेरी है मेरी है जद बच्चे वड़ी हो जान देने तो लड़ देने ये मात तेरी है तेरी है ले माई असे वेडा भी वंडलिया एक खुशियां दा खेडा भी वंडलिया कार भी वंडले खेट भी वंडले ते वंडली हर एक था 10-10 केवे वंडांगे मां, मां दे पैरांच जनत वस्ती है, पीर पैगंबर जिननानो दुनिया पूझ दी है, उननो जनम देन फाली वी माई, जो मोधिया तंदा एक मा दिया बच्चे नाल चुडियां हुन दियाने, वो किसे हो रिष्टे दिया नाता हुन दियाने, ते ना हो सक दियाने, बच्चे पामे जिननी मर्जी उमर्दे हो जानतेने, पर मा देली हमेशा बच्चे रहनतेने एसे तरह एक खूबसुरत कहाणी जो परगर सिंग नी लिखी हुई है असी तो हाडिनल सांचा कर देया मगर सिंग दी 90 साला दी मा सवेरी हर रोज गुर्द्वारा साइब चे मत्था टेकन जान दी है मगर सिंग आप 60 साल दाए अते पुत पोत्रियां वाला हो चुका सी जो दो मगर सिंग दी मानू गुर्द्वारे चे देग जा पता से मिल दे तो कारा के सारे परवार नू बढ़ दिन दी सी एक दिन मगर सिंग आपने कमरी चे बैठा टीवी वेख रिया अचानक बुहा खुला देख्या मा गुर्द्वारा साहब चे मत्था टेकिया इसी इसली मगर सिंग ने देग लेली मा अगे आपने बोक बना के फिला देते मा ने मगर सिंग दे हथां ती देग तर द्यां क्या आज ता बाबे ने पतासियां तु बिना एक लड़ू भी देता है लेफड इसनु चुप करके एथे खाले एविना जवाकांच वन दे ओनानों में आपे पतासे वन द्यांगी हुण मगर सिंग आपनी पिछे मुड़ी मा वाल ते किते हाथ विचले लड़ूवल देखी जा रहा सी ते सोचता सी कि आज वी 90 साल दी मा अंदर उसले किन्नी ममताई कि तो हाड़ी मा वे एसे तरह कर दिये या कोई थोड़ा खूब सुरत पल जो थोड़ी मा दिनाल तुसी सांचा कीता होवे बहुत खूब सुरत पल तुसी सांचा करना चौन दे हो मो जो तुसी कदे फुला ने सकदे ता प्रोपन जाब टीवी दिनाल उसनों सांचा करना बलकुल ना पुलना पूरी टीम देवलो आप सब लू मां दिवस्तियां वदाईयां